गर्फरंड याद करे तो हिच की आती है और income tax department याद करे तो पसीना इसलिए तीन चीज़े कभी मत करना वरना income tax department notice बेस देगा रिल सेव करो कोई भूलना जाओ पहला अगर आपकी reported income और आपकी computed income जो income tax ने निका लिए दोनों में mismatch हो तो दूसरा या आपने अपनी income से जादा deduction दिखाई हो जैसे कि medical expenses, donations, etc और तीसरा अगर आपने कोई high value transaction किया हो जिसका income tax department को AIS और TIS से report विला हो जैसे कि mutual fund, shares, bond, cash withdrawal, cash deposit, etc बस time से अपनी सही eye care फायल कर देना ताकि income tax department याद ना करे अब इस reel को share करके आपने दोस्तों को भी याद दिला दो